यूपी board exam class 12 biology में बीजांड अथवा ओव्यूल का चित्र बनाना बताएंगे, वो भी एक ट्रिक से बताएंगे जो आप आसानी से बना पाएंगे। तो चलिए उस ट्रिक से आपको बनाना बताते हैं।
देखिए, इसमें पहले एक अंडे जैसी आकृति बना लेंगे। अंडे जैसी आकृति बना करके अब इसमें ऊपर की ओर जैसे फूल में कलियां होती हैं उस तरह से तीन कोशिकाएं बनाना है, उनके बीच में केंद्रक बना देना है। इस तरह से एक लंबा सा अंडा छोटा सा उसी के बीच में बना करके दो बिंदी आप रख देंगे और फिर नीचे की ओर भी तीन बिल्कुल उस तरह की कोशिकाएं बना लेंगे। अब इसके ऊपर बिल्कुल अंडे जैसी आकृति बनाएंगे, लेकिन ऊपर से जोड़ेंगे नहीं, ये ऊपर से जुड़ा हुआ नहीं होगा, अंडे जैसी आकृति होगी लेकिन ऊपर से खुला होगा। और इसके बाद में जो ऊपर से खुला हुआ अंडा बनाया था उसके ऊपर इस तरह से बना देंगे, ये अंतः अध्यावरण हो जाएगा, इनर इंटीग्यूमेंट हो जाएगा। और इसके बाद में इसी के ऊपर बिल्कुल सेम इधर भी इसी तरह से और उधर भी। आप लोग लेकिन परीक्षा में पेंसिल से ही चित्र बनाएंगे, स्केच पेन का प्रयोग नहीं करेंगे। अब इधर भी इसी तरह से बना लेंगे। अभी देखिए इधर बन गया है। अब इसको यहाँ से यहाँ तक जोड़ना है, तो बाह्य वाले अध्यावरण से लेकर के ये नीचे तक हमने इसको जोड़ दिया है। तो थोड़ा सा सही से बनाएंगे, पेंसिल कलर का ही प्रयोग करेंगे। अभी देखिए ये बीजांड वृंत बन जाएगा और यहाँ नीचे प्लेसेंटा वाला भाग हो जाएगा। देखिए आप चाहें तो सेलुलर वाला बना सकते हैं, इसमें कोशिकाएं बना सकते हैं। मैंने केवल यहाँ पर रेखा चित्र वाला ही बनाया हुआ है। ये देखिए बीजांड आसन या प्लेसेंटा कहा जाता है, नामांकित कर देंगे चित्र को। ये बीजांड वृंत हो जाएगा, फ्यूनिसेल कहा जाता है बीजांड वृंत को। जो लोग अंग्रेजी में करना चाहें अंग्रेजी में कर सकते हैं। और इसके बाद बीजांड वृंत जहाँ बीजांड काय से जुड़ा होता है या बीजांड शरीर से पूरे जुड़ा होता है उसे क्या कहा जाता है, नाभिका या हाइलम कहा जाता है। नाभिका या हाइलम हो जाएगा। फिर ये जो खुला हुआ भाग है इसे बीजांड द्वार कहा जाता है, तो इसका भी नाम लिख देंगे, नामांकित कर देंगे, बीजांड द्वार या माइक्रोपाइल कहते हैं। और इसके बाद देखिए बीजांड के जो अध्यावरण थे अंतः वाला, अब थोड़ा सा इस तरह से हम कलर कर देंगे तो आपको स्पष्ट दिखाई देगा, ये अंतः वाला और ये बाह्य वाला। तो ये अध्यावरण के नाम लिख देंगे, अंतः और ये वाला बाह्य।
दोनों अध्यावरण है तो अध्यावरण हो जाएगा। अंग्रेजी में इंटेग्यूमेंट कहा जाता है, आउटर और इनर। अंतः को इनर इंटेग्यूमेंट, बाह्य को आउटर इंटेग्यूमेंट। अब ये जो दो नीचे कोशिकाएं आप देख रहे हैं दो, इन दो कोशिकाओं को सहायक कोशिकाएं कहा जाता है। दोनों को, नीचे वालों को सहायक कोशिकाएं कहते हैं या सिनर्जिड सेल कहा जाता है, सिनर्जिड सेल अंग्रेजी में कहते हैं। अब ऊपर वाली जो एक कोशिका बची हुई है इसे अंड कोशिका कहते हैं या एग ऑपरेटस या एग सेल कहा जाता है। अब ये जो पूरा गोल सा भाग अंडे वाली आकृति जो आप देख रहे हैं, जो पहले सबसे बनाया गया था, इसे भ्रूण कोश कहते हैं, एम्ब्रियो सैक, भ्रूण कोश कहा जाता है, जो अंडे जैसी आकृति शुरुआत में बनाई गई थी। पेंसिल का ही प्रयोग करेंगे आप लोग एग्जाम में, एम्ब्रियो सैक हो जाएगा। अब देखिए जो इसके बाद में ऊपर छोड़ करके एक अंडे जैसी आकृति बनाई गई थी, दूसरा वाला भाग, इसे बीजांड काय कहते हैं या न्यूसेलस कहा जाता है, न्यूसेलस, बीजांड काय या न्यूसेलस। अब ऊपर वाली जो कोशिकाएं बची हुई हैं, इन तीनों कोशिकाओं को प्रतिमुख कोशिकाएं या प्रतिध्रुवीय कोशिकाएं भी कहते हैं, प्रतिमुख कोशिकाएं या एंटीपोडल सेल्स कहा जाता है, एंटीपोडल सेल्स। जो लोग अंग्रेजी में लिखना चाहें लिख सकते हैं। अब जहाँ से बीजांड द्वार जुड़े हुए हैं उसे निभाग या चैलाजा कहते हैं। जहाँ से बीजांड द्वार निकले हुए होते हैं उसे निभाग या चैलाजा कहा जाता है। यहाँ पर देखिए मैंने रेखित चित्र बनाया है, आप लोग कोशिकीय चित्र भी बना सकते हैं। ये यहाँ पर एक उद्रेक होता है बीजांड वृंत से लेकर के ऊपर तक, इस उद्रेक को रैफी कहा जाता है। आप चाहें तो इधर ही लिख दें या फिर इधर ही लिख दें, नाम एक तरफ लिखने से ज़्यादा सही रहता है। अब देखिए अभी एक बच गया था बीच में केंद्रक वाला द्विध्रुवीय, इसको चलो बीच में लिख देते हैं। इसे द्विध्रुवीय केंद्रक या पोलर न्यूक्लियाई कहा जाता है। इसे के बीच में छोटा छोटा सा लिख देते हैं, छूट गया था, तो इस तरह से इसका भी नाम हो गया है पोलर न्यूक्लियाई। इस तरह से पूरा नामांकित चित्र मैंने आपको आसान भाषा में ट्रिक के माध्यम से बताया। आशा है आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।